है आपके अपने चैनल Swara Unacademy Classes पर। यहाँ पर हम बात करेंगे JIPMER से रिलेटेड है, एक बेहतरीन खबर है आप सभी के लिए, नर्सिंग और टेक्नीशियन दोनों लोगों के लिए, और इसमें मेल और फीमेल दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो आइए, इसकी लास्ट डेट आपको रहेगी 11 अगस्त 2022 और एग्ज़ाम डेट रहेगी इसकी 4 सितंबर जो है 2022। कैसे अप्लाई कर पाएंगे, आइए इसके पूरे प्रोस्पेक्टस को देखने की और समझने की कोशिश करते हैं। देखिए, ये Jawaharlal Institute of Post Graduate Medical Education and Research यानी JIPMER का है। इसमें ये प्रोस्पेक्टस है। आइए इस पूरे प्रोस्पेक्टस को समझते हैं। देखिए, इसकी लास्ट स्टार्टिंग डेट 21 जुलाई 2022 है और 11 अगस्त तक इसकी लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन करने की। आप सभी लोग देखिए यहाँ पर ये इसकी स्टार्टिंग डेट है, फिर नीचे रजिस्ट्रेशन डेट है। ये hall ticket for JIPMER website के लिए है और इधर ऑनलाइन मोड ओनली रहेगा डेट ऑफ एग्जामिनेशन। तो यहाँ डेट ऑफ एग्जामिनेशन के लिए आप नीचे देख सकते हैं 4/9/2022 रहेगा। इसमें nursing officer, x ray technician, x ray technician radio diagnosis और रिस्पिरेटरी लैबोरेटरी टेक्नीशियंस, यानी इसमें चार तरीके की वैकेंसीज आपको मिलेगी। ये एक तरीके का रिक्रूटमेंट है, वो नर्सिंग ऑफिसर्स के लिए है और यहाँ पर एक्सरे टेक्नीशियंस के लिए है और रिस्पिरेटरी लेबोरेटरी टेक्नीशियंस के लिए है। यानी चार तरीके के जो है इसमें पोस्ट हैं, इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं और ये एक जॉब है। यहाँ पर आप देख सकते हैं name of the post, essential qualification, age, number of vacancies. यहाँ पर आप देख सकते हैं टोटल पोस्ट 126 नर्सिंग ऑफिसर्स की हैं और इसमें मेल और फीमेल दोनों अप्लाई कर सकते हैं। जो नर्सिंग की वैकेंसी यहाँ पर है इसमें दोनों लोग अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ नीचे पर मेंशन कर दिया गया है। इसमें देख सकते हैं for female and 20% for male candidate. तो यानी यहाँ दोनों तरीके के लोग अप्लाई कर सकते हैं। सीट्स 128 हैं, एक्सरे टेक्नीशियन की 3 हैं, एक्सरे टेक्नीशियन रेडियो डायग्नोसिस की 6 हैं। इसी तरीके से लेबोरेटरी टेक्नीशियंस की आप देख सकते हैं टू टू करके ये 2 हैं और टोटल यहाँ पर 2 हो गई। इस तरीके से टोटल जोड़ेंगे 139 जो है आपकी टोटल सीट्स हो जाती हैं JIPMER में। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशंस है। नर्सिंग ऑफिसर का जो फॉर्म है उसे कौन भर सकता है ये आप देख लीजिए यहाँ पर। तो इसमें जिसने बीएससी ऑनर्स नर्सिंग की हो, BSc nursing from Indian Nursing Council की तरफ से, स्टेट नर्सिंग काउंसिल से या आपको मान्यता हो, तो चाहे आप बीएससी ऑनर्स नर्सिंग किए हो चाहे बीएससी नर्सिंग किए हो, दोनों लोग फॉर्म भर सकते हैं। इसके अलावा जो है आप देख सकते हैं बीएससी पोस्ट सर्टिफिकेट हो, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये इसकी सैलरी जो है आपकी चौवालीस हज़ार नौ सौ से शुरू होगी और इस पर आपका डीए भी लगेगा। करीब इस समय स्टेट जो है जो सेंट्रल का चल रहा है वो थर्टी फोर परसेंट जो है डीए है और प्लस ये हो गया एचआरए हो गया, इसमें एचआरए जुड़ जाएगा। तो ये आपका जो है आ, करीब जो है सत्तर हज़ार के आसपास जाके सैलरी आपकी आ, जो है बनेगी टोटल जाके जो है। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका जो है करीब फिफ्टी परसेंट तो यानी करीब साठ पैंसठ हज़ार प्लस एच आर ए यानी पैंसठ से सत्तर हज़ार के आसपास आपकी ये सैलरी होगी जाकर। इसी तरीके से आप देख सकते हैं एक्सरे टेक्नीशियंस रेडियोथेरेपी का है, तो इसमें बीएससी इन रेडिएशन टेक्नोलॉजी और BSc in radiotherapy technology from recognised university और इंस्टीट्यूट से आप किए हों और यहाँ पर आपको पैंतीस सौ जो है चार पैंतीस हज़ार चार सौ का जो लेवल है वो बयालीस सौ ग्रेड पे वाला वो आपको मिलेगा और यहाँ age limit thirty years up to रहेगा, यानी थर्टी ईयर्स तक आप हैं तो इसे आप ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर देख सकते हैं एक्सरे टेक्नीशियंस रेडियो डायग्नोसिस क्या है, इसमें सेम है। यहाँ रेडियोग्राफी या मेडिकल इमेजिंग जो है इमेजिंग टेक्नोलॉजी और इक्विवेलेंट थ्री ईयर कोर्सेज के टर्म्स में रहेगा, तो यहाँ पर भी वही रहेगा। ये आपने देख लिया। फिर उसके बाद है रेस्पिरेटरी लेबोरेटरी टेक्नीशियंस, इसमें बीएससी एमएलटी डिग्री आपको चाहिए और यहाँ उनतीस सौ उनतीस हज़ार दो सौ का लेवल रहेगा, ये फिफ्थ लेवल रहेगा। एज लिमिट यहाँ पर भी तीस साल रहेगी। एग्ज़ाम का है तो यहाँ पर सभी का एग्ज़ाम एक ही पैटर्न पर होगा। यहाँ रिलेटेड सब्जेक्ट कंसर्न रहेंगे सेवेंटी परसेंट, यानी जो आप जिस पोस्ट के लिए भरेंगे उससे संबंधित जो आपने पढ़ाई की है उसके सत्तर परसेंट क्वेश्चन आएंगे, बाकी तीस परसेंट क्वेश्चन सभी के सेम होंगे, वो जनरल नॉलेज, इंटेलिजेंस और जनरल इंग्लिश के होंगे। ये टोटल क्वेश्चंस होंगे सौ, यानी सत्तर क्वेश्चंस आपके सब्जेक्ट से और तीस क्वेश्चंस आपके बाकी चीज़ों से रहेंगे। और नब्बे मिनट का पेपर होगा आपका, नब्बे मिनट का पेपर होगा यानी डेढ़ घंटे का, और ये सीबीटी एग्ज़ाम होगा और ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होंगे। इसमें चार ऑप्शंस आपको मिलेंगे, एक सही और तीन गलत होंगे। तो इस तरीके से आप इस फिर skilled examination for skill test होगा क्वालिफाइंग फिर नर्सिंग के लिए। तो ये इस तरीके से आप यहाँ पर देख सकते हैं। और मिनिमम क्वाली एलिजिबिलिटी परसेंटेज रहेगा वो पचास परसेंट आपको मार्क्स लाने ही लाने होंगे और फिफ्टी क्वेश्चन आपको सही कर फिफ्टी नंबर लाने होंगे eligibility percentage in skill test में, तभी आप जाकर इसको क्वालिफाई करेंगे। एप्लीकेशन फ़ीस आप देख सकते हैं पंद्रह सौ रुपये अनरिजर्व के लिए है, ओबीसी के लिए पंद्रह सौ है, बारह सौ एससी और एसटी के लिए है। यहाँ पंद्रह पंद्रह सौ और फिर बारह सौ रुपये, और यहाँ पर जो हैंडीकैप्स हैं उनके लिए फ़ीस ज़ीरो रहेगी।
एग्ज़ाम सिटीज़ आप देख सकते हैं, जो रहेगा वो एग्ज़ाम सिटी में आपको मिलेगा। यहाँ पर आप पाएंगे कि यहाँ पर पुडुचेरी रहेगा, दिल्ली रहेगा, एनसीआर, कोलकाता, मुंबई, चेन्नई, कोयम्बटूर, मदुरई और यहाँ पर आपका सलेम, तिरुचिरापल्ली और इसके बाद यहाँ पर तिरुनेलवेली और वेल्लोर और any other places are decided by the directorate of JIPMER. However, the candidate cannot be claim as a matter of right to allotted the centers of their choice. Uh, the JIPMER will have the description discretions to the allow allot exam centers. तो ये एग्जाम सेंटर्स रहेंगे और in, in case of any unforeseen circumstance of the exam cities can be considered at any point of the time and new exam city can be allotted. यानी वो चाहेंगे तो इस सेंटर्स को बदल भी सकते हैं या वही रह सकते हैं। इसके लिए आप कोई भी क्लेम नहीं कर सकते। तो आपके सामने यहाँ पर हैं, आप देख सकते हैं जो सेंटर्स अलॉट किए जाएंगे। निगेटिव मार्किंग आपकी होगी, अगर आपने गलत क्वेश्चन आंसर कर दिया तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आ, जो है correct response shall be 4 marks and negative marks that is 1 marks will be detected each for each incorrect responses. तो यानी अगर आपने 0 marks will be given the questions no answers, अगर आप आंसर्स नहीं देते तो 0, अगर गलत देते हैं तो देखिए यहाँ पर बाय डायग्राम भी समझाया गया है। अगर आपका आंसर सही होता है तो आपको 4 नंबर मिलेंगे, अगर गलत हो जाता है तो 1 नंबर माइनस हो जाएगा। क्लियर कट समझ गए होंगे आप। तो यानी निगेटिव मार्किंग भी है, 100 क्वेश्चन यानी 400 नंबर का पेपर अगर गलत करते हैं तो निगेटिव मार्किंग के साथ कैलकुलेशन होगा। देखिए ये, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ से आप इसे भर सकते हैं। तो ये पूरी की पूरी डिटेल यहाँ पर आपको मिलेगी। रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करके आगे की तरफ प्रोसीड कर सकते हैं। तो ये आपका रजिस्ट्रेशन का पॉइंट रहेगा। और यहाँ Jawaharlal Institute of Post Graduate and Medical Education Research में आप यहाँ आएंगे और इस तरीके से यहाँ पर आप इसे आगे की तरफ जो है मूव करके रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। यहाँ name of applicants, mobile number, confirm mobile number, email ID, confirm email ID और फिर आपका रजिस्ट्रेशन डिक्लेरेशन के साथ यहाँ पर हो जाएगा कि आपने सही चीज़ें भरी हैं। कैप्चा भरने के बाद आप जो है आगे बढ़ सकते हैं। तो ये लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, आप आसानी से इस फॉर्म को भर पाएंगे। तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।